आदाब नाज़रीन, जेके आवाज़ देख रहे हैं आप और मैं हूं कामरान खान। नाज़रीन, मैं इस वक्त Bhaderwah के थड़ा मोहल्ला वार्ड नंबर नौ में मौजूद हूं और ये मेरे पीछे जो आप तस्वीरें देख रहे हैं, ये एक मज़दूर शख्स का घर है और उम्र भर की पूंजी, अपनी जो जमा पूंजी है, वो इस शख्स ने उम्र भर मेहनत करके ये एक छोटा सा आशियाना अपने लिए तैयार किया हुआ था। लेकिन म्युनिसिपल कमेटी Bhaderwah की जानिब से इनके घर के बिल्कुल पास में से एक जो ड्रेन गुजरती है, उसे मेंटेन ना करने से इनके घर को आज जो है इस बर्फ़बारी के इस मौसम में आज नुकसान हुआ है। ये आप देख सकते हैं कि फाउंडेशन सारा जो है पानी की वजह से सारा खिसकता चला जा रहा है। इनका बाथरूम जो है आप देख सकते हैं, मैं मैं तस्वीरों में आपको दिखा सकता हूं कि बाथरूम जो है अब चंद ही लम्हात में जो है ये इसे गिरने का जो है पूरा ख़तरा है। चलिए इस शख्स से बात करते हैं। अ, मेरे साथ जो शख्स मौजूद है ये इन्हीं का मकान है। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या इन्होंने कोई अर्ज़ी जो है म्युनिसिपल कमेटी Bhaderwah में लगाई थी इसके मुतालिक और कितनी ज़्यादा दुश्वारियाँ, कितनी ज़्यादा दिक्कतें जो हैं ये इनको सामना करना पड़ा। जी
अल्ताफ भट्ट, मैं मजदूरी करता हूँ।
अच्छा अल्ताफ़ साहब, ये बताएं कि आप ने इसके मुतालिक जो ड्रेन जो ड्रेन में जितनी भी लीकेज है उस लीकेज से आपने बताया कि ये सारा जो है मामला पेश आया, तो कितनी आ, कितनी देर से ये आ, जो इशू है वो आप फेस कर रहे हैं?
इसको लगभग समझो आपके चार पाँच साल हो गए, तब से हम दरखास्तें दे रहे हैं म्युनिसिपल कमेटी को कि ये जो रास्ता है, ड्रेन है, इससे हमें ख़तरा है, हमें पानी घर के नीचे से निकल रहा है, इसकी इसकी वजह से मेरे घर के सामने स्कूल है, उसको भी नुकसान हो रहा है और मेरे घर के ऊपर दूसरा घर है, उसको भी पानी निकल रहा है। इसकी वजह से, खाली ड्रेन की वजह से ये नुकसान हमें उठानी पड़े।
तो क्या आपने अपने जो वार्ड मेंबर है म्युनिसिपल कमेटी के जो यहाँ पे मुंतखब हुए हैं वार्ड मेंबर, क्या कभी उनसे आपने बात की, उन्होंने क्या कुछ बताया?
बहुत बार उनसे बात की, बोलते हैं कि हमें ये इजाज़त नहीं है कि किसी के ज़मीन के अंदर ये क्या बोलते हैं काम करवाना। हाँ, जो रास्ता है, ड्रेन है, वही। हमने बोला उसको कि चलो वही कराओ तो हम सेफ हो जाएंगे, मैं वो भी नहीं कुछ करते हैं। तो बहुत सी दरखास्तें दी, देखो हमारे सामने जो कल परसों हमने दरखास्तें दी, वो भी हमारे पास है।
तो ये बताएं आप मुझे कि ये जो फाउंडेशन खिसकता जा रहा है, इससे अभी क्या खतरा लाहक है आपको? मतलब और आगे जो है क्या घर भी गिरने का इसमें खतरा है?
इसमें तो सर घर घर गिरने का खतरा है। जब ये सामने से निकल जाएगा सारा तो घर खुद ब खुद गिर जाएगा। तो मैं कहाँ जाऊँगा? मैं दिहाड़ी लगाने वाला बंदा हूँ, मैं कहाँ से इतना पैसा लगाऊंगा और इसको मरम्मत करूँगा।
पेशे से ये मज़दूर शख्स जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहा है और क्यों क्यों ना हो क्योंकि इसके इसका आशियाना जो है वो कहीं ना कहीं ख़तरे में आ चुका है। बर्फ़बारी के इस मौसम में जो है इनकी ये जो फाउंडेशन है घर की वो खिसकती चली जा रही है। बाथरूम तो लगभग गिरने की कगार पर है। चलिए मेरे साथ एक मुअज़्ज़िज़ शहरी यहाँ के हमारे ज़ुबैर साहब मौजूद हैं। इस्लामिया स्कूल से ये जो है प्रिंसिपल है इस्लामिया स्कूल यहाँ पे जो पुलिस स्टेशन के साथ में ही पड़ता है। ज़ुबैर साहब आपसे जानना चाहूँगा क्या इस वजूहात बताइए जो ये जो फाउंडेशन इस गरीब शख्स की निकल रही है आखिर इसकी वजह क्या है?
अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अरसा दराज से हम इस म्यूनसिपल कमेटी के पास जाते रहे। कई बार मैंने उस वार्ड मेंबर को भी यहाँ पर लाया और अभी दिसंबर के महीने में मैंने यहाँ पर एनुअल डे का प्रोग्राम भी रखा था, उसमें मैंने ईओ साहब को भी यहाँ पर दावत दी थी। फिर ईओ साहब को मैंने यहाँ पर दिखाया भी कि देखो यहाँ से ये पानी जो है सारा स्कूल के अंदर और जिसकी वजह से स्कूल की बैक साइड भी यहाँ पर बैठ रही है। तो ये तो कुदरती बात है, जब पानी ऊपर से चलेगा तो पहले ऊपर वाला खिसक खिसकेगा, फिर नीचे भी खिसकेगा। तो कई बार कहने के बावजूद भी वार्ड मेंबर भी ये काम नहीं करता है, सिर्फ टाल मटोल करता है, अब उधर पैसा अब इधर पैसा, वो बातें ये सिर्फ टाल टालने की बातें होती है, काम करने की बातें नहीं होती हैं। नहीं तो इधर इतने मतलब ये बहुत बड़ा वार्ड है बेशक, लेकिन जहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है उस वक्त पहले उस वहीं पर काम कराना है, तो वहाँ पर पहले कि ताकि किसी का नुकसान ना हो जाए। अगर वहाँ का नुकसान है तो वो म्यूनसिपलिटी कमेटी का नुकसान है। अब इसी शख्स का अगर ये नुकसान हुआ तो ये इनका इनकी वजह से हुआ, ये कहीं इसका अपना कहीं पानी नहीं निकल रहा था कि दीवार में लग रहा तो चलो इनका गिर जाएगा। ये इसी सारी इस ड्रेन की वजह से है जो यहाँ पर भी अभी यहाँ तो आप अपने पीछे भी देखते हो, मैंने भी अपने स्कूल के यहाँ ये नाली बना के रखी है, नहीं तो ये पानी जो है सारा ग्राउंड के अंदर नीचे आ जाता है। तो ये इसकी वजह से इनको चाहिए कमेटी वालों को कि आए मौके पर आए, इनको देखें, अगर इसका कुछ बेचारे का चलो अब जो हो गया नुकसान हो गया तो वो तो हो, हो गया, अब कम से कम इस ड्रेन को भी संभालते और कम से कम इसका अगर कुछ कंपनसेट इसका बन जाता तो बेचारे को मजदूर आदमी है तो अगर इसका भी कुछ बन जाता तो अच्छी बात है।
मैं ज़ुबैर साहब एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा। स्कूल बिल्डिंग बिल्कुल इस शख्स के घर के बिल्कुल पास में है, जो पानी जो है वो जैसा कि आप कह रहे हैं कि पानी अंदर स्कूल में भी जो है आता है इस ड्रेन का लीक होके सारा, तो कहीं ना कहीं स्कूल बिल्डिंग भी जो है इसको भी खतरा है इस लीकेज से।
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ के यहाँ से नीचे जो इसके पीछे जो है यहाँ पर मेरा एक उस्ताद भी है दूसरे साइड से, गुड्डू सर हैं, उसके मकान के नीचे से आप पानी निकल जाता है, क्योंकि वो जब ये एरिया जो है ये उतराई में है, क्योंकि पानी नीचे से ही चला जाएगा। और बैक साइड से मैं अब इस वक्त टाइम नहीं है, बैक साइड से मैं इसको दिखाऊंगा कि वहाँ पर बैक साइड में मेरा प्लंथ जो है मकान ये बिल्डिंग भी थोड़ी थोड़ी बैठ रही है, ये इसी की वजह से, पानी की वजह से।
तो इससे साफ जाहिर होता है कि म्युनिसिपल कमेटी Bhaderwah जो है वो कितनी सीरियस है गरीब आवाम को लेकर। अपना ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर ना रखने के कारण जो है इस गरीब शख्स का आशियाना जो है वो ख़तरे की अलामत में इस वक्त है। और ये आप तस्वीरों में मैं आपको दिखा चुका हूँ। साथ में ही एक स्कूल बिल्डिंग है जहाँ कई सारे बच्चे जो है अपनी तालीम हासिल करने के लिए आठ नौ महीने स्कूल में अपनी क्लासेस अटेंड करने के लिए आते हैं और कहीं ना कहीं उन उनको भी अब खतरा लाहक है इस लीकेज से, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम ना होने की वजह से। तो म्युनिसिपल कमेटी Bhaderwah के अफसरान से यही गुजारिश है कि इस गरीब शख्स के बारे में सोचें, आखिर ये गरीब शख्स कैसे करके दोबारा अगर इसका घर गिर जाता है तो कैसे करके ये जो है दोबारा अपना आशियाना जो है वो खड़ा कर पाएगा। आने वाले दिनों में ये देखना बड़ा दिलचस्प रहेगा कि क्या executive officer municipal committee Bhaderwah या फिर प्रेसिडेंट म्युनिसिपल कमेटी Bhaderwah इस बारे में क्या कोई नोटिस लेते हैं। चलिए अपने मेज़बान कामरान खान को दीजिए इजाज़त। आदाब।
स्कूल शार्ट बनाव स्कूल बनाए ज़रूरी। बोर्ड छी ना बोर्ड इस्लामिया हाई स्कूल बोर्ड।